तो आज हम लोग करने वाले हैं IPL 2025 स्क्वाड का रिव्यू। कौन से प्लेयर्स BEST BUYS रहे हैं, कौन से WORST BUYS रहे हैं एंड कौन सबसे ज्यादा Shocking UNSOLD Players गए हैं। चलो भाई हम लोग सब लोग डिस्कस करेंगे। First of all of course Brute भाई, आप लोग इनका ही आवाज सुनते हो भाई रोज चैनल में। कैसे हो ब्रूट भाई, सब बढ़िया?
एक नंबर बवाल।
और सेकेंडली मेरे साथ है ऋषभ, जो कि जहाँ से हम लोग कंटेंट देखने वाले टेलीग्राम चैनल में बहुत मेहनत करके भाई पूरा पोस्ट वोस्ट करता है ये। तो ऋषभ कैसे हो भाई?
बस बस सब बढ़िया।
तो स्टार्ट करें भाई with RCB.
Let's go.
चलो आरसीबी फेवरेट टीम है आई थिंक ब्रूट का।
यप।
नो।
तो <laughs> तुम्हारा है नहीं है?
नहीं।
सेकंड फेवरेट है ना?
Only only Virat Kohli.
ओके, तो, तो बताओ भाई कैसा रहा ऑक्शन, कैसा लगा आरसीबी का?
सी सॉल्ट बहुत अच्छा चॉइस था। स्क्वाड ठीक ही है भाई, पता नहीं इतना ज्यादा क्यों ट्रोल किया जा रहा है। ऐसे तो मेरे को ठीक ही दिखा पूरा स्क्वाड आरसीबी का।
ओके, ये टिम डेविड और विल जैक्स वाला सीन कैसा लगा? इफ यू डोंट नो, हम लोग वीडियो बनाए थे इस पे।
मेरे हिसाब से
टिम ये इन, इनसाइडर उन लोगों का सीन हो गया था, आकाश अंबानी उठ के
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
<laughs>
हैंडशेक किए थे भाई और आरसीबी के मैनेजमेंट के साथ when they didn't RTM Will Jacks. तो would you prefer Will Jacks in your team और Tim David?
hmm hmm. Of course Will Jacks.
तो ये चीज सही में बहुत लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं। ऋषभ तेरा क्या ओपिनियन है इस पे?
हाँ तो मेरे को लगता है आरसीबी के पैनल थोड़ा चिल गाय मीम को सीरियसली ले लिए थे।
<laughs>
हाँ, मतलब डे वन में तो वो लोग कुछ कर ही नहीं रहे थे एंड यू नो ऐसे स्क्वाड ऑन पेपर मेरे को अभी ठीक ही लग रहा है। सॉल्ट मतलब काफी मतलब धमाकेदार बैट्समैन है, ही कैन बी एक्सप्लोसिव।
हाँ
पाटीदार है, Bhuvi is a good very good pick. Hazlewood और भुवी का कॉम्बिनेशन अच्छा बैठेगा।
बहुत बढ़िया रहेगा वो लोग।
लिविंगस्टन भी है, सो ऑन ऑन पेपर तो अच्छा लग रहा है, बट एक चीज यार, मतलब ये- मैं फैन भी नहीं हूँ आरसीबी का, लेकिन अ, सिराज को वो लोग जाने दिए यार।
हम्म। <laughs> भाई ट्रोल होगा बहुत गंदा। आरसीबी फैंस देख रहे हो क्या बोल रहे हैं लोग?
नहीं।
Finally a good good bowling lineup.
<laughs>
I think एक अंडररेटेड, एक अंडररेटेड प्लेयर जो मेरे को लगा नुवान तुषारा, यही है ना?
हाँ, बॉलिंग लाइनअप इज गुड। हाँ, राइट।
तुषारा इज दैट नुवान तुषारा ही ना?
राइट।
I guess yes.
हाँ, तो that guy is a very good bowler, sling arm action है। If you don't know about him भाई बहुत अच्छा है वो भी। Nuwan Thushara can play in, in will be in the playing level. मैं होता तो भाई रखता।
हम्म हम्म।
तो ठीक है, ओवरऑल बढ़िया ही है आरसीबी स्क्वाड का। थोड़ा सा एक्स्ट्रा ट्रोल किया जा रहा है क्या सोशल मीडिया में?
हाँ,
किया तो जा रहा है।
नहीं, आई थिंक उनको, I think the biggest problem की क्या हुआ ना, वो लोग सिराज को जाने दे दिए, मतलब वो एक हेरिटेज हो
हाँ ये गलत
हाँ हाँ,
गया ना
हुआ भाई।
ये ये बहुत सेटबैक था भाई।
यार आरसीबी का वो तो।
हाँ हाँ, सिराज को भाई, अ, 12.25 समथिंग करोड़ भाई, Siraj is equal to RCB, कैसे उसको जाने दे सकते हैं? And also
exactly.
Exactly, debut ही वहाँ से किया भाई।
Maxwell 4.2, मैक्सवेल 4.2 पे, हाउ?
हाँ एग्जैक्टली, मैं वही मैक्सवेल मतलब पंजाब के लिए तो बहुत अच्छी बात है। उस मैक्सवेल एक स्टील है उन लोग के लिए चार करोड़ में।
ठीक है, उस पे आएंगे। हाँ चलो अब नेक्स्ट स्क्वाड पे बढ़ते हैं, सीएसके।
हाँ राइट।
तो सीएसके तो ऑलरेडी भाई ऑक्शन से पहले ही उन लोग का कोर ऑलरेडी डेवलप था। ऋतुराज, धोनी, जडेजा, पथिराना, ये लोग तो ऑलरेडी रिटेन थे। उसके ऊपर से they have brought Conway back and most importantly Ashwin and Rachin. Rachin is also back भाई।
या या
करन इज आल्सो बैक. अरे इन लोग का होम कमिंग हो गया भाई,
हाँ एग्जैक्टली हम लोग आएंगे अ, आगे सब पता ही चलेगा अपने क्या हम लोगों ने क्या क्या पिक किया है।
सब वापस आ गए।
बट मैं अश्विन वापस आ गया सीएसके में, I am very happy.
मेरे को ऑन पेपर ये स्क्वाड काफी बढ़िया लगा। Ellis is very underrated and my my favourite auction buy was this guy Noor Ahmad.
hmm yup
Jadeja, Ashwin and Noor Ahmad, और रचिन भी ऑफ स्पिन डालता है, खत्म कर देगा भाई ये लोग।
नूर
ओवरऑल गुड है
ठीक है भाई। हाँ इनका मतलब मेरे हिसाब से अभी जितने भी चेपॉक में गेम्स होने वाले हैं, एक्सपेक्ट स्पिनिंग ट्रैक आपकी भी लगने वाली है।
भाई, क्रेजी। Yes, next squad Mumbai. Mumbai का तो कोर ऑलरेडी बना हुआ था भाई पहले से ही।
हाँ
रोहित, हार्दिक, बुमराह, तिलक, ये सब पहले से ही थे। एंड ऊपर से ऑक्शन मेरे को डिसेंट लगा भाई ये लोग, मतलब कुछ बहुत अच्छा, मतलब विल जाए किसको लिया ये लोग?
Will Jacks को ही।
Will Jacks उनका बड़, बड़ा भाई है।
हाँ तो कैसा लगा ये स्क्वाड तुम लोग को?
Will Jacks और सैंट सैंटनर भी काफी बढ़िया इन लोग का था।
हम्म
हम्म हम्म हाँ मेरे हिसाब से ये देखो एमआई का जो रिटेन किए थे प्लेयर्स उसी में उन लोग का टीम बन गया है ऑलमोस्ट।
हम्म
हम लोग देख चुके हैं कि मतलब तिलक वर्मा रिसेंट फॉर्म में क्या कर रहा है वो।
हाँ, दो international T twenty centuries and एक डोमेस्टिक में, तीन लगातार।
और Rohit हम्म हाँ और रोहित हार्दिक बुमराह तो है ही।
हाँ हाँ।
ये on top of it आ गया है ट्रेंट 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 बोल्ट
Santner is a good.
बट या
और दीपक चाहर। अब
भाई तो
तो अब नया बॉल किसको जाएगा?
बोल्ट, सैंटनर सब इनके पास भाई।
हाँ
न्यू बॉल, हाँ वही मैं भी वही ऋषभ गुड पॉइंट रेस किया। दीपक चहर को, Deepak Chahar, Boult and Bumrah, three new ball bowlers भाई।
हम्म हम्म
हम्म।
Nice. Rickelton, Rickelton is, if you guys don't know तो साउथ अफ्रीका का नेक्स्ट डिकॉक टाइप्स बोला जाता है।
ओपनर है।
He is an opener and wicket keeper.
hmm
Minz, Robin Minz, हाँ <laughs> Robin Minz is here, Jharkhand के विकेट कीपर बैटर हैं।
Arsh Arshdeep owned him. <laughs>
Arjun Tendulkar is also back.
हम्म ओह नो।
फिर से बैठा देगा।
भाई लास्ट सीजन एक मैच ही मिला था।
हाँ वही बोला, इसीलिए तो बोला फिर से बैठा देगा।
हाँ
<laughs>
<laughs> ओके नेक्स्ट पे बढ़ते हैं के के आर के के आर थोड़ा कंट्रोवर्शियल है। हम लोग के टेलीग्राम पेज में भी आप लोग देख सकते हो यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिसलाइक्स के के आर को ही मिला है। और के के आर I think brute तुम्हारा फेवरेट है तो व्हाट्स योर ओपिनियन तुम ही बताओ यार कैसा लगा टीम?
भाई मेरे को तो ऐसा कुछ खराब नहीं दिखा टीम में। इनफैक्ट वो लोग काफी अच्छा, जैसे डिकॉक को काफी बढ़िया ले लिए वो लोग, ठीक है, और वे,
ओके और?
हम्म।
वेंकटेश को थोड़ा ज्यादा दे दिए हैं, बट भाई ठीक ही लग रहा है टीम तो। आधा से ज्यादा जिनको वो लोग रिटेन किए थे वो लोग बहुत बेटर प्लेयर्स हैं।
हम्म।
और इसमें मेरे को मेरे को ऐसा कुछ नहीं दिखा कि 167 लोग जो इसको डिसलाइक दिए हैं, पता नहीं क्यों।
हम्म।
बाकी मेरा इस पे कोई ओपिनियन नहीं है वैसा।
हम्म। फास्ट बॉलर्स उमरान मलिक आ गए हैं, Spencer Johnson is an Australian quick bowler, Rovman Powell was a great buy, डेढ़ करोड़
हाँ। hmm.
यस,
में मिल गया, बहुत अच्छा बाई है
या
एग्जैक्टली।
ये।
तो ओवरऑल मैं भी एग्री करता हूँ हाँ, कि ये ये एक अच्छा टीम लग रहा है, मतलब ऑन पे मतलब वेल
नॉर्किया हम्म
हाँ,
राउंडेड एक टीम लग रहा है।
ऑन पेपर बढ़िया ही लग रहा।
अ, कोई मतलब ऐसे, हाँ मतलब कोई ऐसे बहुत बड़े नाम नहीं है इनमें, but everybody is talented, given day में सब परफॉर्म कर सकता है।
hmm Moeen Ali is also here, two crore में मिला।
Yup.
गुड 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 टीम। मेरे को तो ओवरऑल बैलेंस ठीक ही लग रहा है। नेक्स्ट टीम भाई Punjab, okay the most controversial one.
oh या
यहाँ टेलीग्राम में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है पंजाब को, इनफैक्ट 200 लाइक्स दिए हैं।
हम्म हम्म
एंड आई थिंक पंजाब का मैं आ, तुम अब पता ही होगा यार सब लोग को इधर की पंजाब का फैन हूँ मैं सबसे बड़ा, ट्विटर में वकील बनता हूँ भाई
हम्म।
पंजाब और प्रीटी जिंटा।
मैं उन <laughs> पंजाब का भाई, अब मैं पंजाब का ही हूँ भाई, प्रीति जिंटा का भी हूँ, but Punjab I love the franchisee.
<laughs>
एक चीज़ है भाई, एक क्रिटिसिज्म है कि सब ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स को भर दिया है भाई रिकी पॉन्टिंग इस बार। पांच ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स है, स्टोइनिस, मैक्सवेल, फिर इंग्लिश, फिर और कौन है, हार्डी एंड बार्लेट।
हाँ,
मतलब पॉन्टिंग आया और ऑस्ट्रेलियन बात।
भाई अगर तुम लोगों को याद होगा मैक्सवेल का भी रिसेंट एक बुक आया था जहां पे वो बोला था उसका सबसे खराब एक्सपीरियंस पंजाब में रहा है।
हाँ खराब एक्सपीरियंस पंजाब में रहा है, बट ही मेनली बोले सहवाग, सहवाग के वजह से,
हाँ हाँ हाँ, वो सहवाग के बारे
हम्म।
क्योंकि प्रीति जिंटा आई रिमेंबर बहुत अच्छे से रखती थी मैक्सवेल और मिलर को, मतलब बहुत क्लोज थी।
में बोला था।
तो I don't think Preity Zinta से कुछ दिक्कत होगा, वो सहवाग वहां पे हरकत किया। बट या coming back to the squad, I was very happy कि अर्शदीप को हम लोग कहीं जाने नहीं दिए।
हम्म।
It was a bad thing, I was very scared कि ये ऑक्शन में ही क्यों आया Arshdeep, but I was very happy कि आरटीएम कार्ड मार लिया गया and Arshdeep stayed.
exactly.
Biggest sigh of relief मेरे लिए ही था। And also for the first time in five years I was happy कि एक प्रॉपर कैप्टन पंजाब लिया है भाई। This is crazy.
हम्म।
तो यू वोंट बिलीव किसको किसको कैप्टन बना दे रहे थे। अश्विन को I know is a good cricketing बहुत अच्छा क्रिकेटिंग ब्रेन है उनका बट कैप्टन बना दिया अश्विन
हाँ।
हम्म।
को। फिर उसके बाद Mayank Agarwal then Shikhar Dhawan Shikhar Dhawan no disrespect to him as a player but captain why उसके बाद uh, बीच में उनको इंजरी हुआ तो सैम करन बन गया फिर जितेश शर्मा क्या चल रहा था? Finally they I know over over paid है थोड़ा सा श्रेयस अय्यर ट्वेंटी करोड़ के आसपास would have been good but captain मिल गया finally I was very happy and allrounders भी बहुत अच्छा आया इस बार।
हाँ, बहुत ज्यादा भाई। yes.
Stoinis Jansen
Stoinis,
Jansen
Maxwell crazy middle order तो पूरा सेट है।
Maxwell.
ओमर जाई ओमर जाई बहुत अच्छा अफगानी प्लेयर है। बाकी तुम लोग का क्या
हाँ।
हम्म।
ओपिनियन है? Overall good
Yes very good भाई। चहल तो मेरे लिए मतलब क्या बोलूं भाई, चहल ले गए पंजाब यार।
Chahal yes finally Chahal भी आया।
हम्म, हाँ एग्जैक्टली। मैं तो मैं और अ, आयुष बात कर रहे थे ये इस ऑक्शन के जस्ट उस टाइम बात कर रहे थे।
यस
मैंने बोला था कि चहल बहुत बड़ा बाई है इन लोग के लिए।
हाँ हाँ Chahal was a good buy okay overall good next बढ़ते हैं।
या
गुजरात को बहुत अच्छा मिला response 197 likes and of course भाई it's a very good squad on paper best purchase according to me Buttler Buttler was a मतलब देखो ये स्क्वाड बहुत यंग है।
yes.
ओवरऑल देखोगे नाम यहाँ पे सब young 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 players हैं।
हम्म हम्म हम्म।
एंड यहाँ पे बटलर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा।
हम्म।
He will be kind of the vice captain and he will be leading indirectly and तुम लोगों को कैसा लगा भाई इन लोग का ऑक्शन एंड ओवरऑल स्क्वाड
अ, सब ठीक ही है मतलब अ, हाँ।
भाई सिराज, Siraj was their good buy.
Siraj ले गया आरसीबी
सिराज को ले लिया भाई इन लोगों ने। और बटलर ऑफ कोर्स।
हम्म।
लोमरोर भी आ गया भाई।
हाँ लोमरोर भाई बहुत अच्छा, मतलब एक तरह से उसको बोल सकते हैं फ्यूचर फिनिशिंग प्लेयर है।
हाँ।
आई वॉज सो सैड कि साई किशोर को ये लोग आरटीएम मार लिए। I love Sai किशोर भाई, टॉल लेफ़्ट आर्म स्पिनर।
हम्म
हाँ I know Punjab में मेरे पास हरप्रीत ब्रार है, I love him, but Sai Kishore is amazing.
hmm.
And ये लोग आरटीएम मार लिए। पंजाब जीत गए थे बिडिंग वॉर, बट आरटीएम मार दिए लोग साई किशोर पे।
हम्म।
Ishant Sharma, Jayant Yadav, Glenn Phillips amazing भाई। ग्लेन फिलिप्स को ये लोग खरीद लिए बेस प्राइस पे। ओवरऑल बहुत बढ़िया लग रहा है यार इन लोग का।
हाँ, इन लोगों का मतलब इनफ मतलब एक्सपीरियंस भी है और मोस्टली यंग है, but there is enough experience जो मतलब काम आएगा ऑफ कोर्स, जैसे
हाँ
बट भाई ये लोग को मिलर को नहीं जाने देना चाहिए था।
ईशांत शर्मा, ग्लेन फिलिप्स।
मिलर को मिडिल ऑर्डर,
हाँ मिडिल ऑर्डर काफी बढ़िया संभालता था यार।
हम्म
हाँ मिडिल ऑर्डर संभालने के लिए इस बार रिस्पॉन्सिबिलिटी I guess Tewatia को बहुत जाएगा। शाहरुख खान थोड़ा सा middle finisher type role play करेगा।
हम्म।
And Rutherford, Rutherford, do you guys know Rutherford is a very good allrounder.
hmm.
हम्म और मतलब हाँ मैं और मैं एक एक और चीज राशिद को मत राइट ऑफ करो वो भी बहुत अच्छा बैटिंग कर लेगा।
Washington Sundar is also here यार, वॉशिंगटन इज आल्सो here. हाँ हाँ, Rashid is also lower order, बहुत अच्छा। हाँ, ठीक है, मिडिल ऑर्डर संभाल लेंगे, but Miller is Miller of course. But anyways चलो राजस्थान पे बढ़ते हैं। राजस्थान का कोर वो लोग ऑलरेडी रिटेन करके रखे थे, विच वॉज वेरी कंट्रोवर्शियल।
हम्म।
बहुत लोग बोल रहे थे जुरेल ओवरपेड किए गए, हेटमायर को क्यों लिया गया when they could have gone for Buttler. इस पर क्या ओपिनियन है, क्यों हेटमायर को क्यों मतलब I didn't get it, like Buttler को रिलीज करके Hetmyer, what's your opinion Rishabh?
पैसा बचा रहा था।
अम, मेरे हिसाब से वो लोग अब सैमसन और जायसवाल में ही फ्यूचर देख रहे हैं फॉर ओपनर्स।
हम्म
हम्म।
अब वो लोग मूव कर गए अब बटलर से मतलब पता नहीं शायद उन, उनके हिसाब से स्लो खेल रहा था या क्या पता नहीं whatever may be the reason.
हाँ ट्रू ट्रू ट्रू। भाई तीन तीन सेंचुरी मार रहा है एक ही सीजन में,
नहीं भाई, लास्ट लास्ट ईयर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था भाई उसका।
तीन सेंचुरी मारा यार बटलर एक सीजन में, अब इससे ज्यादा क्या करेगा।
हम्म हम्म
बट ठीक है ये लोग का
हाँ मतलब अब पता नहीं ना अब सबके क्या है क्या अब अब, अब मैनेजमेंट का क्या माइंडसेट है हम लोग को तो नहीं पता ना यार अब क्या बोल सकते
ट्रू ट्रू बट हाँ
और भाई ये लोग नीतीश राणा को लिया है, KKR
तो ठीक है।
Nitish Rana will be a
release कर
हम्म
good one.
भाई।
हाँ ह्यूज लॉस टू के के आर
यप यप। ऐस,
एंड
अ, ऐसे तो मतलब थोड़ा बैटिंग हैवी मेरे को ज्यादा लग रहा है तीक्षणा है।
Theekshana Hasaranga will be a very good spinning option.
um,
फिर बोल्ट का replacement they have bought in Fazalhaq Farooqi
हम्म हम्म hmm मपाका भी है बट
and Yudhvir Singh है। मफाका मतलब Fazal Farooqi is more experience, तो मफाका आई थिंक बैकअप है फॉर फजल हक।
हम्म राइट हाँ हाँ हम्म
एंड यस ओवरऑल
मफाका का लास्ट ईयर तो बहुत मार खाया था भाई, अब देखो इस सीजन क्या करता है।
Jofra is also यार यार जोफ्रा को क्यों
<laughs>
ओह जोफ्रा, ये कैसे
हाँ, खेल
ये
मिस हो गया भाई?
खेलेगा क्या खेलेगा क्या?
खेलेगा खेलेगा आर्चर खेलेगा कि नहीं, सबसे बड़ा पहले आर्चर का नाम आया, मतलब खेलेगा कि नहीं भाई, आधा टाइम तो इंजर्ड रहता है। चल ठीक है एलएसजी पे पढ़ते हैं।
नहीं तो इस इस बार खेलेगा भाई, लंगड़ा के भी खेलेगा, दो साल के लिए बैन थोड़ी होना है।
<laughs> खेलना होगा इस बार, बैन हो जाएगा फॉरेन प्लेयर अगर नहीं, लेकिन अगर इंजर्ड हुआ तो उसमें वो लॉ नहीं होता है कि, क्योंकि इंजरी इज अ जेन्युइन वो भाई रीजन।
<laughs>
बट एनीवेज एलएसजी पे आते हैं। <laughs> Okay Sanjeev Goenka has gone
डैम।
hmm
for Rishabh Pant. क्या ओपिनियन है Rishabh Pant 27 crore overpaid या फेयर बाय?
yup.
पहले तू बता ब्रूट।
भाई देख ऑनेस्टली कुछ लोग डिसएग्री करेगा मेरे से, बट एलएसजी को ऐसा प्लेयर का बहुत जरूरत था, ठीक है, तो मेरे लिए ये फेयर बाय है।
हम्म अच्छा, तो but they already had Pooran, why did they go for Pant?
They had to
भाई तू दो मिनट के लिए तू बता दे, तू रिलाई करेगा पूरन पे ज्यादा या rishabh pant पे?
हाँ ये तो है, पंत पे ही रिलाई रिलाई करूंगा, बट पूरन को ऑलरेडी दे पेड रिटेंशन के टाइम 18 या 20, I don't I don't know, बहुत ज़्यादा पे किए थे।
21 I guess 21।
हाँ तो इतना पे करके देन ठीक है, गुड भाई। ऑफ कोर्स rishabh pant को मैं क्वेश्चन नहीं कर रहा हूँ, मैनेजमेंट का डिसीजन देख रहा।
हाँ।
बाकी मयंक यादव का भाई मेरे को वो लगता है फिफ्टी फिफ्टी, वही सेम चीज़ भाई।
भाई थोड़ा ओवर प्राइस, मतलब एज अ न्यू प्लेयर उसको काफी ज्यादा ही मिल गया।
मतलब हम्म, मतलब लास्ट सीजन तो वो शायद इंजर्ड भी रहे थे ना
देन हाँ वन ऑफ हम्म हाँ भाई दो
हाँ, हाँ,
ल- काफी टाइम।
तीन मैच ही केम, हाँ दो तीन मैच जितना वो
तीन मैच खेला था।
हम्म।
खेले भाई he was very good, but वही है इंजरी इश्यूज, इसलिए आवेश खान है बैकअप के लिए।
हम्म। हम्म।
देन uh, और कौन है यहाँ पे, बहुत न्यू
हम्म।
पर पाइजान
Shamar
प्लेयर्स हैं।
इन्होंने 150 के एमपीएच फेंका था।
Joseph bro.
Okay Shamar Joseph is also here, okay good. Mitchell Mitchell Marsh, then Miller यहाँ पे आए हैं।
Akashdeep.
Markram is also good.
Mohsin Khan, Mohsin Khan is very underrated. If he doesn't stay injured he is very.
hmm.
Akashdeep, RCB का एक और पिक यहाँ पे आ गया,
हाँ।
हाँ।
आकाशदीप।
हाँ।
<laughs> मार्करम को सिर्फ टू करोड़ भाई, नाइस, ठीक है, अच्छा ही लग रहा है ये वाला स्क्वाड।
हम्म।
हम्म, काफी बढ़िया। पिछले वाले से तो बहुत बढ़िया।
बिश्नोई, हाँ बिश्नोई प्रॉपर चार ओवर तो मिलेगा ही वहां से। चलो ठीक है, नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। दिल्ली, दिल्ली का स्क्वाड, kl Rahul भाई स्टील डील मिला 14 करोड़ में इनको, बहुत अच्छा कैप्टन चॉइस मिल गया।
ओ, let's go. हम्म हम्म।
बहुत लोगों को टी ट्वेंटी में kl Rahul पसंद नहीं है, बट अगर वो but consistently he scores 500 600 runs per season. हाँ स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम हो गया है, पहले 150 160 रहता था, अभी 135 140 हो गया, but that's not bad, that's not bad. But हाँ ठीक है, यहाँ पे स्टार्क आ गए हैं, ब्रूक, जेक मैकगर्क, नटराजन, आशुतोष, भाई क्या स्क्वाड है ये, बहुत अच्छा स्क्वाड है।
हम्म।
और कौन कौन है
यप बहुत अच्छा स्क्वाड है।
हाँ, लोग अग्री भी कर रहे हैं देख।
भाई? कुलदीप एंड अक्षर तो रहेंगे ही, स्टब्स, उफ, I like this squad very much.
Abhishek Porel, Abhishek Porel नीचे आएगा, वो वो बहुत अच्छा खेला था last season.
Porel was also very very good I think.
Mohit Mohit Sharma है क्या?
हाँ मोहित कौन?
यहाँ पे देख आशुतोष के बगल में।
अच्छा मोहित, I think so yes.
भाई बहुत अच्छा हो गया डीसी स्क्वाड तो।
Faf du Plessis, Mukesh Kumar,
ओ।
अच्छा
Faf du Plessis वो।
बैकअप कैप्टन मिल गया फैफ डुप्लेसी को, डुप्लेसी पे
हाँ, एग्जैक्टली।
हम्म हम्म।
नाम पे।
भाई पता नहीं आरसीबी क्या ही किया है इस बार को <laughs> कुछ नहीं बोलना है भाई।
<laughs> ओके
जैसे मैंने बोला था ना, चिल गाय मीम बहुत सीरियसली ले लिए थे वो लोग।
एसआरएच का स्क्वाड वंस अगेन ये लोग तो पहले ही रिटेन करके रखे हुए थे।
भाई।
एंड ये लोग का पूरा एकदम माइंडसेट क्लियर है, आर या पार टीम है भाई पूरा।
हाँ।
यप।
जो दिन चलेगा ये लोग फाड़ देगा, और जो दिन नहीं चलेगा उस दिन संभालने के लिए बीच में वैसा टाइप का प्लेयर भी नहीं है कि मतलब थोड़ा सा संभल जाए।
हम्म, हाँ।
<laughs> सब आर या पार।
भाई इन लोगों के पास टॉप ऑर्डर बैटर ही पांच है भाई, पांचवें नंबर तक तो प- पक्का पक्का बैट्समैन उतरने वाला है।
<laughs> ओके, इस क्या क्या
नहीं, ये आई थिंक ये लोग वही माइंडसेट से खेलेंगे जो लास्ट ईयर खेले थे, आई मीन लास्ट सीजन खेले थे, कि
हाँ हाँ।
हम्म।
अब हम लोग बनाएंगे 250 260, उससे नीचे बा- अ, ब- कुछ नहीं बनेगा।
हाँ हाँ। नीतीश रेड्डी एक है बीच में बस संभालने के लिए।
और बाकी जो हमारे हाँ, हम्म, हम्म, बाकी बॉलर्स संभाल लेंगे, मतलब जो भी है, मतलब उनादकट है, Kamindu Mendis है।
हाँ। ओके, कमिंदु मेंडिस को भी ये लोग खरीद लिए। Kamindu Mendis highest test average in recent times.
हम्म।
Ishan Kishan.
ज़ैम्पा एक अच्छा भाई है मतलब।
अच्छा, एक एक डाउट है मेरे को, they already have openers Abhishek and Head, clear है,
hmm. hmm.
हम्म।
हम्म, हम्म।
why did they go for Ishan Kishan? कौन से नंबर पे ईशान खेलेगा? Three?
Number 3 most likely. Hmm, most likely number 3।
Most likely भाई अभिषेक और हेड को थोड़ी हिलाएगा वो लोग। नंबर
नहीं, नहीं।
वही लास्ट ईयर दोनों की तरफ से परफॉर्मेंस आया, उन दोनों के साथ छेड़खानी नहीं करेगा।
ईशान किशन, हाँ देखते हैं यार, वो ईशान किशन को यहाँ शाइन करने में थोड़ा दिक्कत होगा क्योंकि ऑलरेडी बड़े बड़े बिग हिटर्स हैं यहाँ पे, क्लासन, हेड, अभिषेक शर्मा।
हम्म।
तो ईशान किशन को थोड़ा बाहर आने के लिए भाई कुछ अमेजिंग परफॉर्मेंसेस देना होगा। बाकी ओके, ये अच्छा हो गया, टेन स्क्वाड्स हो गया भाई हम लोग का बेसिक डिस्कशन। अब आ जाते हैं हम लोग the best buys from the auction, जो कि बहुत इकोनॉमिकल रहे या वैसा टाइप का बहुत अच्छा प्राइस में मिल गए वो लोग। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ऋषभ ने अपना ओपिनियन दिया है अश्विन एंड भुवनेश्वर कुमार, कितना प्राइस में गए, कितना क्या क्यों, बताओ मेरे को भाई ऋषभ।
हाँ, अम, भुवी से स्टार्ट करते हैं। He went for 10 crore. अ, अम, मेरे को लगता है भुवी बेस्ट बाय है क्योंकि यार आरसीबी को बॉलर्स की बहुत जरूरत थी।
हम्म।
अम, और भुवी एक बहुत बड़ा स्ट- मतलब स्टील है इन लोग के लिए।
ओके।
विथ न्यू बॉल हम लोग को पता ही है वो क्या कर सकता है, और पहले भी आरसीबी के लिए खेल चुके हैं वो।
हम्म हम्म।
सो मेरे को लगता है कि ही कैन डू, मतलब स्पेशली हेजलवुड के साथ आरसीबी का बॉलिंग अभी काफी स्ट्रांग हो गया है।
हाँ, न्यू बॉल के साथ भी he can bowl and death bowling भी he can do.
ये एक है। Hmm, right, right.
Okay, and why Ashwin?
और अश्विन सिंपली एक मतलब एक फीलिंग है अंदर से, क्योंकि हम लोग देखे हैं कि अ, क- जब प्लेयर्स वापस आते हैं सीएसके में, वो लोग क्या करते हैं पता नहीं, एक सीएसके में एक एनवायरनमेंट होता है या क्या होता है ड्रेसिंग रूम में, मेरे को कोई आइडिया नहीं है।
ओ <laughs> हम्म। हाँ, ट्रू।
बट।
जब वापस आता है ना वो लोग अलग लेवल में परफॉर्मेंस करते हैं।
हम्म।
तो मेरे को लगता है ये सीएसके ने बहुत अच्छा मूव किया है। Definitely one of the best buys of the auction.
चलो बढ़िया।
मेरे को लगता है हाँ।
ओके अब आ, मैं मेरा ये टू बेस्ट बाइज है। First of all Glenn Phillips. Glenn Phillips went for just two crore. Insane भाई, in I can't believe this भाई। ग्लेन फिलिप्स टू करोड़, इनको जो बोलो he can do. He can bat anywhere, he can field anywhere, he can do wicket keeping, he can ball. मतलब cricket का सब चीज को ही covers, and he went for just two crore.
hmm,
Insane, it was just insane for me.
hmm,
And secondly ये थोड़ा सा काइंड ऑफ एक मेरा भी पर्सनल काइंड ऑफ फीलिंग है यहाँ पर। Umran Malik went for just 75 lakhs.
हम्म।
I remember last auction में या लास्ट टू लास्ट ऑक्शन में ही went for 14 15 something like that. And now first round में ही got unsold, then second round में ही was bought for 75 lakh rupees only. अगर तो इनको प्रॉपर गाइडेंस मिलता है, प्रॉपर मैनेजमेंट मिलता है जो अच्छे से उनको गाइड करे, he can be a great one भाई। I know सब लोग इनका नाम भूल गए हैं जब से मयंक यादव आए हैं, but he can make a very good comeback यार, वेरी गुड कम बैक। बाकी स्पेशल मेंशंस में मेरा एक नाम और मैं सोच रहा था, वो था Washington Sundar for 3.2 crore, steal best buy for Brute, why K L Rahul and Bhuvneshwar.
भाई भुवनेश्वर का तो ऑफ कोर्स बहुत ज़रूरत था आरसीबी को <laughs> बॉलिंग के लिए, लेकिन हाँ हेजलवुड के साथ ऑफ कोर्स हम लोगों को एक फास्ट बॉलर चाहिए था आरसीबी में, और भुवी उसके लिए बेस्ट था 10.75 करोड़ में।
हम्म, हम्म,
I think best, I guess better than Hazlewood also.
okay, ऊफ,
And secondly Delhi Capitals बहुत सही प्राइस में kl Rahul को ले आया भाई। शायद आरसीबी को इनके लिए जाना चाहिए था, उनका चॉइस, लेकिन दिल्ली कैपिटल्स इनको बहुत अच्छे प्राइस पे ले लिया भाई, तो इसीलिए मेरे लिए ये दोनों बेस्ट प्राइस है।
ऑफ कोर्स जाना चाहिए था भाई। ओके, ट्रू ट्रू, चलो अग्रीड। अब आ जाते हैं वर्स्ट बाइज में, थोड़ा कंट्रोवर्शियल पार्ट। ऋषभ के दो वर्स्ट बाइज थे venkatesh iyer एंड अर्जुन तेंदुलकर।
आ,
भाई क्यों मेरे अर्जुन को क्यों ऐसे तुम कर रहे हो, बताओ भाई।
अर्जुन पे आता हूँ वापस, मैं आऊँगा बाद में। Let's start with Venkatesh, obvious reason, बहुत ओवर प्राइस गया है।
आ।
मतलब ठीक है, he is a good player but not 23 crore good player.
Exactly
<laughs>
भाई, मैक्सिमम 15 करोड़ टाइप।
हाँ ओके, एंड वाई अर्जुन?
यप। तो मेनली वही रीजन है।
हाँ।
हाँ, हाँ, और अर्जुन पता नहीं यार, मेरे को बस उसका अ, मेरे को कोई पॉइंट ही नहीं दिखता यार उसका टीम में होने का। मतलब ठीक है, हम लोग को, अ, सबको मतलब अनसेड ये रीजंस पता ही है क्यों है टीम में।
हम्म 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 bat का ग्रिप आ रहा है अभी।
Let's not go into that. हाँ, तो हम लोग सबने जो सब मीम्स देखे पॉकेट मनी के, तो ठीक है।
<laughs> हम्म। <laughs> हाँ ठीक है। आई आई मतलब थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल चीज़ है अर्जुन। ए, मतलब थोड़ा सा कुछ कुछ लोग ये ओपिनियन शेयर करते हैं कि इंस्टेड ऑफ हिम एक राइजिंग स्टार को ले सकते हैं जो, बट अर्जुन भी एक मतलब ही कैन उसको डेवलप कर रहे हैं, लेट्स सी।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ।
अभी रिसेंटली डोमेस्टिक cricket में ही bowled well, five wicket haul, let's see भाई। अब आ जाते हैं भाई मेरा मेरा भी same Venkatesh Iyer, exactly the same reason, no disrespect to him as a player, बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, बहुत ही यूजफुल प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग कहीं पे भी कुछ भी he can do, but 23.75 crore little too much. And same reason goes for Jitesh Sharma. मेरे को जितेश शर्मा बहुत पसंद है, he was in my Punjab team, I love, I मेरे को बहुत पसंद है जितेश शर्मा।
हाँ, तू तारीफ भी किया था। हम्म।
एक कहीं ना कहीं वो खुन्नस भी है कि भाई मेरे टीम में अब ये क्यों नहीं है, ये एक साइड रीजन हो सकता है, बट प्राइस सेम चीज, ओनली प्राइस, और कोई रीजन नहीं है। जितेश मेरे को बहुत अच्छा लगता है। 11 crore is a bit too much, but I think RCB को कुछ मैनेजमेंट ने कुछ सोचा हो, सोच के ही लिया होगा। 11 करोड़ थोड़ा सा ज़्यादा, बट ओके। अच्छा ब्रूट का हम लोग छोड़ दिए भाई गलती से फोटो, तो काम चला लेना। ब्रूट तुम्हारे लिए WORST BUYS कौन रहे?
श्रेयस अय्यर और रसिक दार।
वाई?
भाई 6 करोड़ दोनों का एक्चुअली सेम रीजन है मेरा कि एक को 6 करोड़ और एक को 26 करोड़ काफी ज्यादा दिया गया है भाई, जितना शायद वो डिजर्व करते थे।
<laughs> हम्म।
ठीक है, श्रेयस अय्यर मतलब 26.75, ठीक है भाई तुम्हारे पास पैसे थे, तुम उतने में दो प्लेयर और ले सकते थे, बट एक को इतना ज्यादा देना मतलब ठीक है लास्ट ईयर वो, अ, IPL ट्रॉफी जीता है, बट फिर भी यार 26.75 इज अ लॉट मेरे हिसाब से।
<laughs> हम्म। मैं यहाँ पर अपने टीम का वकील बनना चाहता हूँ। 26 करोड़ दिए हैं क्योंकि हम लोग को एक कैप्टन चाहिए था, एंड 26 प्लस मैक्सवेल 4 करोड़, तो भाई 30 करोड़ में Maxwell plus Shreyas I think worth it था। <laughs> सॉरी मैं थोड़ा वकील बन गया यहाँ पे अपने टीम का, बट कोई नहीं।
मतलब 6 करोड़ बहुत ज्यादा दे दिया आरसीबी, और बेटर बॉलर्स के लिए जा सकता था, जिसको बिड करना चाहिए था उसके लिए किया नहीं, और इतना खैर आगे नहीं बोलना, ऑफेंड हो जाएंगे लोग।
ओके <laughs> ठीक है चलो, the most shocking unsold players, ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक्स है। एंड, uh, ऋषभ तुमने बोला David Warner at 2 crore and Daryl Mitchell at 2 crore, why?
हम्म।
Warner का तो भाई खैर ऑब्वियस है। अम, मेरे को लगता है कि उसमें अभी भी cricket है, वो अभी भी खेल सकता है।
हम्म।
और मतलब एक Warner, you can not write him off ना, उस प्लेयर को राइट ऑफ नहीं कर सकते हो ना।
हम्म।
वो अपने गिवन डे में किसी भी ओपोनेंट को बर्बाद कर देगा।
हम्म, हम्म।
ये तो एक बड़ा रीजन है। और इवन इफ उसका अगर IPL करियर खत्म ही होने वाला, I think he deserved one more season.
One last season, farewell season.
Yes.
हाँ, हाँ, और डै-, डैरिल मिचेल मैंने इसलिए चूज किया क्योंकि यार same reason, he can be very explosive.
अग्री।
हम्म।
पता नहीं क्यों UNSOLD हुए, क्या रीजन था मेरे को पता नहीं, बट वो पावर प्ले में अगर आता है तो बहुत एक्सप्लोसिव हो सकता है। I think he is a miss.
हम्म। Okay ठीक है। मेरा अब मेरा two more shocking, firstly Adil Rashid and secondly Shardul Thakur. दोनों के प्राइसेस टू करोड़ थे। आदिल रशीद नाउ बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ ओपिनियन लगेगा आपको, और भी बहुत सारे प्लेयर्स थे जो UNSOLD गए, अच्छे अच्छे प्लेयर्स थे। आदिल रशीद मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि he is the world number one T twenty bowler भाई, he is world number one. And Jos Buttler literally he said, मतलब directly he said Adil Rashid is the best player of our team and the most important player of our team. England के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर के लिए जगह नहीं बन रहा है भाई IPL में। And genuinely he can ball any time and wicket taker है, जेन्युइन विकेट टेकर है। He is a very good bowler, मेरे को बहुत पसंद है personally. I don't know why क्यों नहीं इनको IPL में पिक किया जाता है। एंड ये सिर्फ इस साल का नहीं है, प्रीवियस ईयर्स में भी पिक ही नहीं किया जाता है इनको for some reason. But okay, next Shardul Thakur, very very useful player.
Hmm.
Lord Shardul भाई बहुत लोग बोलते हैं टू करोड़ यार, कम ऑन, लॉर्ड शार्दुल ठाकुर के लिए टू करोड़ नहीं था किसी के पास। He can ball power play में भी, मिडिल ओवर्स में भी, डेथ में भी कभी कभी he can do, he can bat lower down the order. तो मेरे को बहुत शॉकिंग लगा शार्दुल ठाकुर इतना यूजफुल प्लेयर, ऐसा भी नहीं है कि फॉरेन प्लेयर है, इंडियन प्लेयर।
डेविड वार्नर का सेम रीजन जो ऋषभ का था भाई, एक लास्ट सीजन सच में डिजर्व करता था बहुत ज्यादा।
हम्म
और प- भाई तुम ऑस्ट्रेलियन ओपनर को ऐसे छोड़ देते हो, UNSOLD छोड़ देते हो, मतलब स- ये बात डाइजेस्टिव नहीं, डाइजेस्ट नहीं हुई मुझे।
हम्म
एंड केन मामा का भी सेम सीन भाई, शायद वो अब एक दो साल ही और खेल रहे हैं T twenty format, I don't think so इसके बाद वो खेलने वाले हैं, वो टेस्ट पे ज़्यादा ध्यान देंगे।
hmm हम्म
एंड भाई पता नहीं क्यों केन विलियमसन से कनेक्शन तो है, ठीक है, तो मेरे को ये दोनों इस वजह से लगे, मतलब सबसे खराब।
हम्म ओके चलो guys, that's it for the first podcast. I hope आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा। हम लोगों को तो बहुत पसंद, मज़ा आया भाई रिकॉर्ड करने में। एंड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट्स में अपना ओपिनियन शेयर करते रहो भाई, अपना ओपिनियन बताओ, आपके कौन से टू बेस्ट बाइज थे, वर्स्ट बाइज थे, shocking unsold players and everything, आपका टीम का कैसा रहा ओवरऑल स्क्वाड, लाइक वाइक करने बोलो।
भाई लाइक करो भाई, मैं मेरी आवाज़ डेली सुनते हो ना, मेरे लिए लाइक कर दो भाई।
तो लाइक, हाँ।
<laughs> चलो ओके भाई, एंड टेलीग्राम में भी चल जाना, वहाँ ऋषभ बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट पोस्ट करता है।
हाँ।
एनीवेज चलो बाय बाय, चलो।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल।